दोस्तों स्वागत है आपका panchayat ka panch में और हम आ गए हैं कटैयाडंडी ग्राम पंचायत में और चित्रकूट का वो इलाका है जो सबसे दूर है, सुदूर है, लेकिन अपनी पहचान को बरकरार रखने वाला स्थान है। मुद्दों की समझ यहाँ के लोगों को बहुत ज़्यादा है और चुनाव आते ही यहाँ के लोग ये बताना मुनासिब समझते हैं कि समस्याएं क्या है और नेताजी ने क्या कुछ पिछले पाँच साल में किया है और अगर मुद्दों का ध्यान देंगे तो अगले पाँच साल उन्हें चुना जाएगा। हमारे साथ कटैयाडंडी ग्राम पंचायत के तमाम लोग हैं जो बात करेंगे उन मुद्दों पर जिनसे चुनाव आने वाले दिनों में प्रभावित होगा और बताने की कोशिश ये भी कर सकते हैं कि ये समस्याएं हैं जिन्हें पूरा करने पे आपको मौका मिलेगा हमारे गांव का प्रतिनिधित्व करने का, हमारे वार्ड का प्रतिनिधित्व करने का। जानकारी के लिए आपको बता दूं कि ये ग्राम पंचायत बड़ी ग्राम पंचायत है, मूलभूत सुविधाओं से जूझती ग्राम पंचायत है, मऊ मानिकपुर विधानसभा के अंतर्गत आती है और खंडेहा वार्ड के जिला पंचायत जो सदस्य की सीट है उसके अंतर्गत आती है और अपना खुद का ग्राम पंचायत की सीट खुद की है ग्राम पंचायत की। और यहाँ पे सबसे बड़ी समस्या जो है लोगों की वो पेयजल की समस्या है। और क्या मुद्दे प्रभावी होंगे, बतौर युवा आपको क्या लगता है कि यहाँ क्या मुद्दे प्रभावित करने वाले हैं और चुनाव किस तरीके का होने वाला है?
सर चुनाव जो भी है तो अच्छा ही चल रहा है, चुनाव का माहौल भी अच्छा चल रहा है। बाकी यहाँ पर विकास, कटैयाडंडी गांव में विकास नाम का चीज़ आज तक हुआ ही नहीं। सबसे बड़ी समस्या लाइट की है। लाइट की इतनी भारी लापरवाही है कि हर दिन किसी न किसी घर पे आग लगती है और पानी की व्यवस्था तो इतनी गंदी है, पानी का कोई टाइम नहीं है कब पानी आता है। यहाँ गाय भैंस पानी से मर रहे हैं, लोग पानी से मर रहे हैं, कोई पानी की व्यवस्था नहीं है।
इतनी समस्याएं आपने गिनाई, कभी क्या ऐसा हुआ है कि नेता भी आए यहाँ पे पाँच साल पे, उन्हें बताया गया कि आज ही समस्या प्रकट हो गई?
नहीं सर, जब चुनाव होता है तो बहुत सारे नेता आते हैं, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, मगर जब यहाँ से जीत के जाते हैं तो कोई नेता वापस आता नहीं है। और जो आते भी हैं उनको बताया जाएगा कि ऐसी ही समस्या है, ठीक है हम करवा देंगे, फिर कौन करवाता है, कोई यहाँ वापस आता ही नहीं लौट के, कोई नहीं आता।
कोई वापस नहीं आता। आपका कहना ये है। आपको क्या लगता है कि एक युवा क्या चाहता है, कटैयाडंडी का युवा क्या चाहता है आखिर?
कटैयाडंडी में प्रत्येक गलियों में इतना विकास हो जाए कि पूरे चित्रकूट में सबसे आगे हो। और विकास के क्षेत्र में हमारा ग्राम पंचायत कटैयाडंडी इतना पीछे है, इतना पीछे है कि जिसकी कोई सीमा नहीं है। हम ये चाहते हैं कि हमारे ग्राम पंचायत कटैयाडंडी में इतना विकास हो कि हमारा कटैयाडंडी बहुत आगे हो जाए।
बहुत आगे हो जाए, लेकिन बहुत आगे होगा कैसे, क्योंकि सत्तर बरस तो आगे आ ही गए हैं देश की आज़ादी के बाद, अब भी आगे आने की बात आ रही है, तो हैं कितना पीछे आप, क्या क्या दिक्कतें हैं आपके यहाँ?
सब हमारे यहाँ पानी नहीं आता, रोडें साहब सब खराब पड़ी हुई हैं। चल के आप मोबाइल पे देखिए, ये बुढ़े बाबा हमारे गांव के बैठे मुखिया बाबा सियान हैं, अगर इनको हम इधर से रास्ता न दिया जाए तो अपने घर से निकल नहीं सकते, पूरा एकदम पूरा नरक है। अगर थोड़ा सा भी पानी बरस जाए तो एक महीने अपने घर से नहीं निकलेंगे, चाहे उसी में टट्टी करें।
ऐसी कौन सी नजरें हैं कि आपको दिखता है इनको नहीं दिखता करने वालों?
नहीं सर, हम करने वाले सब आते हैं, देख के चले जाते हैं, हैं ऐसे सियाने आदमी जो विधायक जी भी बने हमारे गाँव में, आनंद शुक्ला नाम है ना, वो आए थे सवाल घूमे भागे थे, वो बोले कि हम इस रोड को सब बनवाएंगे, सब एक रोड इधर थी, यहाँ चार रोड चार रोड थी देखने के लिए। फिर हम लोगों ने उनको सबको वोट दिया दिया विधायक बनाए बनाए गए। जब वो विधायक बन गए तो हमारे गाँव के पांडे थे, तुलसीदास नाम था, वो जात के साथ पांडे हैं। तो जब उनके पास गए वो लेकर के, तो पांडे जी बोले कि तू तुम हमसे बात मत करो, हम, हम, हमको तुम्हारी वोट नहीं मिली है। तुम्हारी पह, पहले तो पैर छू रहे थे साहब वहाँ बजरंग बली के मंदिर पे, ठीक।
अच्छा, मतलब पहले वोट पे समस्या पे वोट ले लिया फिर
इसके बाद जब वहाँ पूरे जा तुलसीदास पांडे थे, साथी संगति सभी लौंडे लोग, हम लोग उनको जा करके विधायक बनाए, पूरी तरह से वोट दिए। एक हमारा भाई था, अगर कोई अगर उसको अगर हमसे मोदी को अगर बुराई करे तो साहब लठ लेके चलाने के लिए तैयार था। हम लोगों ने उसको पूरा मिल के सबको वोटिंग किए और उनको विधायक बनाए। फिर जब वो विधायक बन गए, करीब चार महीने बाद हमारे गाँव आए। फिर तुलसीदास उनसे कुछ तकरार किए कि साहब ऐसा ऐसा है। वो बोले कि हमको ब्राह्मण वो अन्य आदमी की वोट नहीं मिली, मात्र ब्राह्मणों की वोट मिली है। तुलसीदास तुम हमसे बात मत करो, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता हूँ। फिर उनको धुतकार दिए, बेचारे अपने चले आए। और साहब रोड सब आपके सामने पड़ी उसी तरह पूरा गंदी नाली कीचड़। और साहब मेरा जो पानी आता है घर का, मैं अपने घर का पानी अपने कोलिया में डालता हूँ। अभी मैं अगर मैं आधे घंटे के लिए पानी छोड़ दूँ अपने घर का, क्योंकि नाली बनी, नाली में पानी नहीं जाएगा ना, कोई रोक नहीं सकता ना। लेकिन मेरी सुरक्षा है, हमने कहा कोई सियान परेशान होकर छोड़ दूँ तो पूरी रोड
नहीं तो अगर ये तो बात आपने विधायक की कर ली, विधानसभा हो गया, अगर बात ग्राम पंचायत की करें, प्रधान की, या बा, बात जिला पंचायत की करें, तो उनसे क्या हुआ आज तक? कुछ हुआ?
कुछ नहीं साहब, आते बस उनके वही चले जाते। साहब पानी वाली समस्या है, तीसरे दिन पानी आता है, तीसरे दिन, तीसरे दिन, कभी कभी छः दिन भी बीत जाता है। अब उससे चल के आगे पूछे तीसरे दिन पानी देने से क्या मतलब बताइए। तीस शाम कभी आठ बजे रात आ जाएगा, कभी दो बजे दिन में आ जाएगा, कोई मतलब नहीं पानी का।
तो नेताजी तो बिस्लेरी लेके ही आते हैं ना प्रचार में, तो आप फिर अगर बोलेंगे कि भाई पानी दे दो तो कहीं हंसने लग गए तो यही कहने लगे कि आप लोग प्यासे ही रहेंगे, कैसे होगा?
सही है।
आपको क्या लगता है, आप बताइए, समझ में आया आपको मेरा प्रश्न?
जी।
मेरा प्रश्न ये है कि बिस्लेरी लेके आएंगे प्रचार करने, ठीक है, तब आपका पानी रहेगा नहीं गांव में, तो आप उनसे क्या कहेंगे?
हम बोले हैं कि हमको पानी चाहिए, आ, हर दिन पानी चाहिए, सप्लाई का स्वच्छ पानी चाहिए। आ, तो पानी तो दो चार चार दिन में आता है, हर दिन नहीं आता प्रतिदिन। और लाइट की समस्या है सबसे बड़ी हमारे गांव में है, कटैयाडण्डी गांव में पानी की समस्या सबसे ज़्यादा अधिक।
सबसे ज़्यादा है।
हाँ जी।
अच्छा, आपके यहाँ एक Social Media में तस्वीर आई थी कुछ दिनों पहले, शायद आपने प्रसारित की थी कि बच्चों को निकलने में दिक्कत हो रही थी। ऐसी की कैसी समस्याएं हैं कि आ, समझ में आता नहीं कि पूरी होंगी, आप लोग कहते कहते गले खराब हो रहे हैं, लगता है कुछ हो पाएगा कि फिर सब बीत जाएगा?
कुछ नहीं होगा सर, कुछ नहीं होगा। मैं कहता हूँ, मैं पहली बात तो मैं नेताओं की करूँगा। नेता लोग आते हैं, नेता किस लिए चुना जाता है? क्षेत्र का विकास हो, जिले का विकास हो, ग्राम पंचायत का विकास हो, लेकिन नेता लोग खाली वोट लेने आते हैं। वोट लेने के बाद उनको पता नहीं चलता। हमारे सांसद, पहले तो मैं सांसद जी की बात करूंगा। सांसद जी जब से बने उनका कार्यकाल पाँच साल पूरा होने वाला है। पाँच साल पूरा हो गया, सांसद जी भी कभी नहीं आए गाँव, कभी देखने नहीं आए ग्राम पंचायत का क्या हाल है, क्षेत्र पंचायत का क्या हाल है। सांसद जी भी बांध का निर्माण होना तब सांसद जी आए और वहीं से रिटर्न चले गए। उनको गांव आना चाहिए, ग्रामीणों में आना चाहिए, लोगों की समस्या जानना चाहिए, ग्राम में कैसी समस्या है। लेकिन नहीं, कोई नेता नहीं आता। वोट लेने आएंगे तो हम आपका विकास करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, लेकिन आता कौन है? कोई नहीं आता। गांव की इतनी भारी समस्या है, लो हम लोग जानते हैं, गांव में जो पीड़ित लोग हैं वो जानते हैं, नेता लोग क्या जानेंगे? बिजली लेके आते हैं, अपनी सुविधा खुद बना के आते हैं, लोगों की चिंता क्या उन्हें।
अपनी व्यवस्था करके आएंगे, लोगों की चिंता थोड़ी है। यहाँ लोग कैसे जी रहे हैं, उनके लिए थोड़ी बिजली लेके आएंगे, बिजली अपने लेके आएंगे, अपनी अपनी सुविधा खुद बना के आएंगे। लोग मर रहे हैं, लोग कैसे हैं, यहाँ गौवन से मर रही हैं, भूख प्यास से मर रही हैं, ना कोई व्यवस्था। अभी आपको दूसरी बात, गांव की गलियां दिखा दें तो आप तो निकल ही नहीं पाएंगे। गांव की बेहद बहुत खराब बे, बेहद खराब रास्ता हो चुकी है।
किन मुद्दों पे चुनाव इस बार होगा, पंचायत का और जिला पंचायत का?
जी, हम लोग युवाओं की तो सोच यही है कि नेता ऐसा चुनेंगे कि क्षेत्र का क्षेत्र का विकास हो, ग्राम का विकास हो, जिले का विकास हो। यही नेता हम लोग ठान के बैठे, हम युवा जितने भी हैं तब यही ठाने कि नेता ऐसा चुनेंगे कि ग्राम का विकास करे, क्षेत्र का विकास करे। जी जी।
ये चीज़ें हैं। अच्छा, एक चीज़ ये है कि अगर पानी की समस्याएं बनी हैं, तो जब पानी की समस्या है तो और तो कुछ होने वाला फिर है नहीं, तो फिर बात आखिर क्या है? मुद्दों की बात ऐसे आ कैसे जाती है कि नेता चुन लिए जाते हैं, आप उनसे समस्या भी बता देते हैं और फिर भाई साहब ने एक ने कहा कि वो तो पहचाने से इनकार कर देते हैं। फिर
सर जब आर के पटेल सपा से सांसद हुए थे या विधायक हुए थे, कुछ हुए थे, तो वो मर वहाँ पे बोर करवा दिए थे, लेकिन जब से बीजेपी में आए तो उनका विकास एकदम खत्म।
पार्टी का भी फर्क पड़ता है।
पार्टी बहुत बड़ा फर्क है साहब।
तो आपका कहना ये है कि सांसद जी दूसरी पार्टी में तो सक्रिय थे।
हाँ, जो थे उस टाइम उस टाइम बोर कराया, लेकिन आज तक उसने कहीं नल सप्लाई आज तक चालू नहीं किया। जो बोर जी
अच्छा, एक चीज़ मुझे बताइए कि क्या आज भी गांव में सांसद और विधायक की तरफ ही देखा जाता है? प्रधान, जिला पंचायत सदस्य ये अब मायने नहीं रखते क्या?
मायने रखते हैं, लेकिन जब उतना जब वो बजट आएगा उसके अंडर में तो ही तो प्रधान काम करेगा।
का बजट होता है पंचायत में।
अरे देखिए, ऐसा नहीं है, लाखों का बजट होता है। अब एक नल बिगड़ा है तो एक नल के लिए एक लाख रुपए कहाँ से आएगा? एक नल आएगा तो बोर हो जाएगा।
अभी का जो चुनाव है, मैं एक चीज़ समझना चाह रहा था कि अभी का जो चुनाव पंचायत का है, प्रधान का चुनाव होगा, बीडीसी का होगा, डीडीसी का होगा, तो क्या ये चुनाव भी आप विधायक के काम और सांसद के काम देख के करेंगे?
नहीं, जो गांव स्तर का चुनाव है ये पर्सनल व्यक्तिगत व्यक्तिगत पे दिया जाएगा, क्योंकि जो विकास किया, जो पहले से बैकवर्ड बैकवर्ड आज मैं आज चार पंचवर्षीय देखा हूँ, मैं मैं वोट डाला चार पंचवर्षीय में चार बीडीसी में बनाया, चार में दोनों ही विकास किया।
देखा जाएगा।
जो सामान्य जो बैकवर्ड कास्ट के आते थे वो दोनों ने अपना काम कार्यकाल दिखाया है, लेकिन सामान्य का कोई आज तक नहीं दिखाया। तो मैं ये चाहता हूँ जो विकास आदमी करता हो केवल विकास को ही आदमी जाति सही है, जात से समझो या कुछ भी समझो, लेकिन मैं आपको प्रूफ दे रहा हूँ कि ये बैकवर्ड से मतलब दो आदमियों ने बराबर विकास किया, वैसा है।
विकास भी जाति से होता है। अच्छा, ये इधर जो पानी की, दादा देखिए, आपने तो सारा समय देख लिया, सत्तर बरस चुनाव हो रहे हैं लगातार, आपको क्या लगता है कि कसक किस बात की रह गई है?
<coughs> सब साहब कसरे कसरी। <coughs> हर एक के यहाँ उसे प्रधान के कोई गलती नहीं है। हाँ, पाँच साल हमारे यहाँ प्रधान जो किया तो अच्छा किया, स्कूल फिस्कूल सब बनवाया। अब थोड़ा बहुत ठेकेदारे लोग मार देता।
तो पाँच साल में पानी बिजली का है नहीं पूरा हो गया।
भैया है कि हमरे यहाँ विकास को करे के बादिर तैयार न भा।
यह है गाँव की यह कमी अभी है खोर साहब अहे साहब कर्जदार आदमी हैं। हमरे पास हमार चला मकान देख ले तो फिर कहबे कि हाँ बुढ़ा सही कह रहा है।
अच्छा, या, या दरकी दादा भाजपा सपा समर्थन से जिला panchayat chunav लड़ा जाता है, ठीक है, सिंबल दीन जात है, तो का फर्क पड़ी कुछ?
अरे फ़र्क तो परबे है कुछ लोग।
तुम्हार फर्क कौन कहती है, कौन कहती दुकान?
हमार अब का बताई साहब की का है।
नहीं मतलब भाई बतावा ना, समझे का प्रयास मड़ई करत है ना कि कौन कहती ज्यादा दबाव बन रहा है।
अब हमें लगे भैया दबाव बारे को
पार्टी का सोची हो?
सोचब ना, अब पार्टी हमें लगे हुए नहीं भाई।
हाँ। आ, पार्टी तो पार्टी अभी आई नहीं है और पार्टी आएगी, पार्टी को चुनाव होगा। दादा कुछ बोल रहे हैं।
हम जौन है पार्टी के बदौलत यहाँ से करबी बांदा तक गए है, पूड़ी खाएन है, मिठाई खाएन है। और हम बोले रहन कि साहब हमका आँख से नहीं दिखाता है, हमका चाहिए तीन हज़ार रुपया का हम जौन है लेंस डलवा ली, आज बनवा दी और ज़्यादा न चाहिए तो हम खुदे ख़त्म हो जाए। वो बोले रहे और ये बोले रहे महाराज जी का का नाम ले आनंद शुक्ला भी बोले रहे और हाँ
आँखी बनवा का तो आंखें बनी नहीं,
अब फिर साहब अब आज बोल रहे हैं काम निकल गया सो चले गए बिसर गए और फिर आपके लगे।
चले गए, चले गए, काम निकल गया तो चले गए। तो कटैयाडंडी के जो लोग हैं वो मूलभूत सुविधाओं से जूझ रहे हैं और लोगों का जो बहुत हद तक कहना ये है कि जो समस्याएं दूर हो जानी चाहिए थी आज़ादी के बेहद शुरुआती दशकों में वो नहीं पूरी हुई है। और हमारे साथ हमारे विश्लेषक सचिन वंदन हैं जो लगातार इन क्षेत्रों पर रिपोर्टिंग करते हैं। सचिन जी, मुद्दे आपने सुन लिए, panchayat ka panch में लोगों का क्या कहना है, आपको क्या लगता है मॉडल कैसे निकलने वाला है समस्याओं का और ये चुनाव किस कदर बैठेगा?
बिल्कुल, लोगों का कहना है कि जो हमारी मूलभूत सुविधाएं उसका निस्तारण करेगा, मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराएगा, उसको वोट देंगे। आप देख यहाँ पे देख रहा हूँ मैं कि यहाँ निकलने के लिए लोगों के लिए रास्ते नहीं हैं, नाली नहीं है। यहाँ पे सबसे बड़ा मुद्दा तो ये प्रभावित कर रहा है कि पीने के लिए पानी भी नहीं है। बहत्तर साल आज़ादी के बीत चुके हैं, लेकिन मूल मूलभूत सुविधाओं सुविधाएं भी लोगों को नहीं मिली हैं आज तक। सबसे बड़ा मुद्दा तो पानी का है, यहाँ के लोगों को पानी नहीं मिल रहा, लोग मटमैले पानी से किसी तरह अपना गुजर बसर कर रहे हैं और जानवर मर रहे हैं, प्यासे मर रहे हैं पानी न मिलने के कारण। कई ऐसे मुद्दे हैं जो प्रभावित करेंगे ऐसे।
ठीक है, तो ये था कटैयाडंडी का इलाका जो ये कह रहा है कि मूलभूत सुविधाएं अगर पूरी कर दोगे नेताजी तो चुन लेंगे आपको, अगर इस बार दगा किया तो फिर मुश्किल है अगले चुनाव में कि आप जीत पाएं। लोगों का ये स्पष्ट संदेश है और लोग ये भी चाह रहे हैं कि जो हक उनको मिलना चाहिए, संविधान जो हक देता है, सरकारें जिन लिए चुनी जाती हैं वो हक उन्हें दिए जाएं। तो पंचायत के चुनाव में इस गांव से सिर्फ इतना ही। मिलते हैं आपसे फिर किसी एक गांव से और सुनते हैं लोग चाहते क्या हैं और सत्तर दशक बाद आज़ादी के गांवों का।